Hello students, welcome back. हम आ गए अब अपनी नई बुक यानी संचयन भाग दो। अब आज से हम वो बुक शुरू कर रहे हैं जिसमें आपके तीन पार्ट हैं। तो आज हम आपको पहला पार्ट समझाएंगे। पहला पार्ट जो है वो मिथिलेश्वर जी ने लिखा है, कथानायक, कथाकार हैं। कथाकार मतलब जो कोई कहानी लिखे। तो ये जो हम पढ़ने जा रहे हैं ये भी एक कहानी है, लेकिन किस तरीके से लोभ की कहानी है। लोभ यानी लालच, लालच में हम जहाँ रिश्ते भूल जाते हैं, सब कुछ भूल जाते हैं, उसकी एक कहानी है ना। अपने जब हम कोई चीज़ बहुत ज़्यादा देखते हैं तो उसका लालच करने लगते हैं, उसमें फिर अपने पराए सबका मुंह भूल जाते हैं। तो उसी से रिलेटेड ही एक कहानी है, शुरू कर रहे हैं हम harihar kaka. ये कहानी के मेन लीड में है, यानी कि इन्हीं के ऊपर ये कहानी है। और कहानी जो मिथिलेश्वर जी ने लिखी है ये इनके बहुत करीबी हैं। मिथिलेश्वर जी जो है harihar kaka के बहुत करीबी हैं। तो अब हम यहाँ से शुरू करते हैं harihar kaka की कहानी। सबसे पहले हम इसका छोटा सा सार पढ़ते हैं कि है क्या ये कहानी। तो पहला हम जो पार्ट का सार पढ़ रहे हैं वो क्या है। कथाकार मिथिलेश्वर ने harihar kaka की कहानी के बहाने ग्रामीण पारिवारिक जीवन में ही नहीं, हमारी आस्था के प्रतीक धर्म स्थानों यानी धर्म स्थान यानी मंदिर, ये जो मस्जिद, ये सब चीज़ें जहां हम अपनी आस्था लेकर जाते हैं, उनके ऊपर भी प्रहार किया है। धर्म ध्वजा धारकों में जो स्वार्थ लोलुपता घर कर जाती है उसे उजागर किया है। यानी कि जो वहाँ के जो हेड्स होते हैं उनके अंदर भी किस तरीके से लालच आ जाता है, इस बात को भी इस कहानी के जरिए उजागर किया है। परिवार वाले तो हैं ही हैं, मगर साथ में जो धर्म के जो ठेकेदार होते हैं उनके अंदर जो लालच आता है वो भी उजागर किया है। harihar kaka एक वृद्ध और निसंतान व्यक्ति हैं, यानी बुढ़े हैं और उनके कोई भी बच्चे नहीं हैं। वैसे उनका भरा पूरा परिवार है, मतलब और भी रिश्तेदार हैं, पूरा भरा पूरा परिवार है। गांव के लोग कुमार्ग पर ना चले या सीख देने के लिए एक ठाकुरबारी भी है। ठाकुरबारी यानी मतलब कि एक मंदिर है और मंदिर से रिलेटेड पूरा ट्रस्ट है जहां पर लोग रहते हैं, पूरा काम धाम देखते हैं। लेकिन harihar kaka की विडंबना देखिए कि ये दोनों उनके लिए काल और विकराल बन जाते हैं, यानी परिवार और वो ठाकुरबारी वो उनके लिए काल और विकराल का रूप धारण कर लेते हैं। जहां वो अपने लिए पनाह मांग रहे हैं, अपनी मदद की गुहार कर रहे हैं, वही उनके लिए विकराल बन जाती हैं। ना तो परिवार को harihar kaka की फिक्र है और ना मठाधीश को। मठाधीश यानी कि वो जो ठाकुरबारी के हेड हैं उनको मठाधीश कहते हैं, उन्हें भी कोई यानी परिवार को भी उनकी चिंता नहीं है और मठाधीशों को भी उनकी कोई चिंता नहीं है। दोनों उन्हें सुख नहीं दुख देने में, उनका हित नहीं अहित करने में ए, मगन रहते हैं। यानी कि उनको तकलीफ ना हो, इसकी तरफ ध्यान देने की बजाय उनको तकलीफ हो, उनसे किस तरीके से हम लाभ उठा सकें harihar kaka से, ये इस चीज़ों में उनका हमेशा टाइम जाता रहता है। दोनों का लक्ष्य एक ही है, harihar kaka की ज़मीन को हथियाना। harihar kaka के पास बहुत प्रॉपर्टी है, यानी कि खेतीबाड़ी की ज़मीन है, उसको हटिया हथियाना, यानी मठ मठ भी यही चाहता है कि वो सारी ज़मीन उनके पास आ जाए और जो परिवार के लोग हैं वो भी चाहते हैं कि वो सारी ज़मीन उनके पास में आ जाए। इसके लिए उन्हें चाहे harihar kaka के साथ छल बल कल का प्रयोग क्यों ना करना पड़े, पारिवारिक संबंधों के भ्रात भाव को बेदखल कर पांव पसारती स्वार्थ लिप्ता और धर्म की आड़ में फलने फूलने का अवसर पा रही हिंसा वृत्ति को बेनकाब करती है कहानी आज के ग्रामीण ही नहीं शहरी जीवन के यथार्थ चित्र को उजागर करती है। मतलब ये हम जो harihar kaka की कहानी लेकर आए हैं ये सिर्फ उसी गांव तक सीमित नहीं है, आज बहुत जगह ये सारी चीज़ें हमें सुनने को मिलती है, न्यूज़पेपर हो, टीवी हो, कहीं पर भी हो, किस तरीके से लालच में आकर बुजुर्गों के साथ तिरस्कार किया जाता है। अगर वो बुजुर्ग लोग किसी मंदिर या मठ में जाकर अपने लिए पनाह मानते हैं तो वहाँ पर भी उनके साथ तिरस्कार किया जाता है। ये सारी चीज़ें, सारी जो चीज़ें घटनाएं हैं, ये सिर्फ गांव, एक ये कहानी भले एक गांव की है, लेकिन ये आज पूरे समाज में व्याप्त है कि बुजुर्गों, बुजुर्ग जिन्होंने अपना सारा जीवन हमें सीख देने में लगा दिया है और किस तरीके से उनको बुढ़ापे में आकर तिरस्कार का सामना करना पड़ता है, ये उस कहानी की तरफ हमको बताती है कि हम सिर्फ तिरस्कार ही नहीं करें, उनके साथ हिंसा करने में भी बाज नहीं आते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमको इस कहानी में हमें देखने को मिलेंगी और आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि हमारे बुजुर्ग हमारे लिए कितने कीमती हैं, कितने अनमोल हैं। ये सारी चीज़ें हमें ये कहानी सिखाएगी। चलिए अब शुरू करते हैं, ये कहानी हमें क्या बोलती है। मिथिलेश्वर द्वारा लिखी कहानी harihar kaka ग्रामीण परिवेश में रहने वाले एक वृद्ध व्यक्ति की है। यानी ग्रामीण परिवेश यानी गांव में रहने वाले, जैसे गांव में लोग रहते हैं ना, धोती कुर्ता पहने के सिंपल जीवन जीते हैं, ये उनकी कहानी है। एक बुजुर्ग व्यक्ति है जिन्हें अपना संपूर्ण जीवन सादगी से व्यतीत किया, यानी पूरा जीवन अब अब वृद्ध हो गए हैं तो पूरा जीवन वो व्यतीत कर चुके हैं और एकदम सादगी से उन्होंने व्यतीत किया है, पर जीवन के अंतिम पड़ाव में वह बेबसी और लाचारी का शिकार है। क्यों? बुजुर्ग क्या चाहते हैं हमसे? कुछ समय चाहते हैं, कोई हमसे बातें करे, मगर harihar kaka के साथ इस समय कोई भी नहीं है, तो इसलिए वो लाचार हैं और बेबस हैं, वो अकेले हैं और ये सारी चीज़ें वो महसूस कर रहे हैं। उनके सगे संबंधी सब स्वार्थी होकर अपनी स्वार्थ सिद्धि में लगे हुए हैं, स्वार्थी हो गए हैं, मतलब सिर्फ अपना भला चाहते हैं कि harihar kaka, काका से हम अपना भला कर लें और हमें उनकी फिक्र नहीं है, सिर्फ इसी चीज में वो लगे हुए हैं। लेखक harihar kaka की जिंदगी से बहुत गहराई से जुड़ा हुआ है। लेखक यानी कि हमारे मिथिलेश्वर जी जो हैं वो कहानी में उनके harihar kaka के जीवन से बहुत गहराई से जुड़े हैं। क्यों? क्योंकि लेखक भी उसी गांव के हैं जहां के harihar kaka हैं। चलिए देखें जाने। वह उनका सम्मान करता है, वह उनके लिए उनके व्यवहार एवं विचारों के कारण उनमें श्रद्धा रखता है। क्यों? क्योंकि उनके बहुत अभिन्न रहे हैं। harihar kaka उनसे बहुत दुलार किया करते थे, वह उसे कंधे पर बैठाकर घुमाया करते थे, यानी लेखक को जो है वो कंधे पर बैठाकर घुमाया करते थे, जैसे कि पिताजी माँ जी करते हैं अपने बच्चों को जैसे प्यार करते हैं, तो harihar kaka जो है वो लेखक को इतना लगाव रखते हैं। उसे अत्यधिक प्यार करते थे। बड़ा होने पर वह उनके दोस्त भी बन गए थे। अब होता है ना, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माँ बाप उनके दोस्त बन जाते हैं, तो उसी तरीके से यहाँ पर वो उनके मित्र बन गए थे। अब harihar kaka जीवन के अंतिम पड़ाव से गुजर रहे हैं, यानी harihar kaka क्या आ गए हैं, अब जीवन के अंतिम पड़ाव में गुजर रहे हैं। मतलब वृद्धा अवस्था की वो स्टेज आती है कि जब बहुत ही हालत खराब हो जाती है, तो अब इस समय वो उस स्टेज से गुजर रहे हैं जब लेखक हमको ये बात बता रहे हैं। अभी लेखक पास्ट में जाएंगे harihar kaka के बारे में हमको बताने के लिए। उन्होंने बातचीत बंद कर दी है, वे शांत बैठे रहते। लेखक के अनुसार उनके पिछले जीवन को जानना अत्यंत आवश्यक है। कहने का क्या मतलब है कि जो है बहुत शांत हो गए, किसी से बात नहीं करते, अकेले रहते हैं, मगर इनकी इस परिस्थिति को जानने से पहले इनके पास्ट को जानना बहुत जरूरी कि इनके साथ ऐसा क्या घटा है कि वो ऐसे हो गए हैं। वे लेखक के गांव में ही रहने वाले, मतलब लेखक के ही गांव के थे, यानी लेखक और harihar kaka सेम ही गांव के रहने वाले थे। लेखक का गांव कस्बाई शहर आरा से 40 किलोमीटर की दूरी पर है। ठीक है, सब उन्होंने जो बताया आरा से 40 किलोमीटर दूरी पे है। हसन बाशर बस स्टैंड के पास है। बस स्टैंड का नाम बताया उन्होंने, याद रखिएगा ये सारी चीज़ें आपको अगर मल्टीपल चॉइस यानी एमसीक्यूज में आते हैं तो ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। किस गांव के रहने वाले थे, उनका क्या नाम था, ये सब चीज़ें बहुत ही छोटी छोटी हैं जो आपको एमसीक्यूज में पूछे जा सकते हैं। गांव की कुल आबादी ढाई तीन हजार है। गांव में ठाकुर जी का एक विशाल मंदिर है। इसकी स्थापना के विषय में कुछ भी स्पष्ट नहीं है। ठाकुर जी का एक मंदिर है गांव के अंदर, तो वो कब स्थापित हुआ कोई इस बारे में नहीं जानता। यह मंदिर गांव वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उनका मानना है कि यहाँ मांगी गई मन्नत जरूर पूरी होती है। ठाकुर बाड़ी के पास काफी जमीन है, यानी कि ठाकुर जी का जो मंदिर है वो ट्रस्ट जो है, वो जो ट्रस्ट है उनके पास बहुत सारी जमीन है। वहां पर खेती बाड़ी करते हैं और उसी को भेज करते हैं और उसी से ठाकुर बाड़ी चला रहे हैं। मन्नत ये है वहाँ की कि वहाँ पर मानी गई सारी मन्नतें पूरी हो जाती हैं, इसलिए लोगों के वहाँ पर उस मंदिर से बहुत सारी आस्थाएं जुड़ी हुई हैं।
पहले harihar kaka नियमित रूप से ठाकुरबाड़ी जाते थे, परंतु परिस्थितिवश अब उन्होंने यहाँ आना बंद कर दिया है। यानी कि पहले जो होता है ना, बुजुर्ग लोग हमेशा मंदिर पहुंच जाते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब उन्होंने वहां पर आना बंद कर दिया। परिस्थितिवश उन्होंने लिखा। अब ये परिस्थितियां क्या हैं अभी हम आगे पढ़ेंगे। harihar kaka के चार भाई हैं, यानी harihar kaka को मिलाकर पांच लोग हुए हैं, मतलब harihar kaka और उनके चार भाई। सभी विवाहित हैं, उनके बच्चे भी बड़े हो गए और harihar kaka निसंतान है। मतलब वो सभी बड़े हो चुके हैं, लेकिन harihar kaka जो है, harihar kaka के जो कोई भी बच्चे नहीं हैं, उनके भाई के बच्चे हैं, बड़े हो चुके हैं, लेकिन harihar kaka जो है वो निसंतान है। नेक्स्ट देखते हैं, अपने भाइयों के परिवार के साथ ही रहते हैं। harihar kaka कहाँ रहते हैं? अपने भाइयों के परिवार के साथ रहते हैं। जितने भी भाई हैं उन्हीं के साथ में, क्योंकि उनके तो कोई न कोई नहीं है तो वो उन्हीं के साथ में रहते हैं। harihar kaka के पास कुल साठ बीघा खेती है। कितनी भी जमीन है उनके पास में? साठ बीघा जमीन है। तो और उनके भाइयों के पास पंद्रह बीघा है, मतलब बहुत ज्यादा है harihar kaka के पास में जमीन। अब लालच का मेन कारण ये जमीन ही है। सब इस जमीन के पीछे ही harihar kaka को सताने के लिए लगे पड़े हुए हैं। परिवार के लोग खेती बाड़ी पर निर्भर हैं, यानी कि उनके जो भाई के भाई है, भाई के जो चारों भाई के परिवार हैं वो खेती बाड़ी पर ही निर्भर हैं। मतलब उनका काम है खेती बाड़ी करना और उसी से जो पैदा होता है उसी से उनका खर्चा चलता है, सब कुछ होता है। भाइयों ने अपनी पत्नियों को harihar kaka की अच्छी प्रकार से सेवा करने के लिए कहा है। भाइयों ने बोला कि भाई अच्छी सेवा करोगे तभी तुमको वो जमीन मिलेगी, तो पहले कहा, कुछ समय तक तो भली भांति उनकी सेवा होती रही, परंतु बाद में ना कर सकी। होता एक रेगुलर चीज बननी, वो नहीं हो सकी। एक समय ऐसा आया जब घर में कोई पानी देने वाला व्यक्ति नहीं था। मतलब शुरू में तो सेवा हुई, लेकिन जब वो पानी भी मांगते हैं तो कोई उनको पानी देने वाला भी नहीं रहता। बचा हुआ भोजन उनकी थाली में परोसा जाता है, मतलब उन्हें कोई अच्छा खाना बना के दे नहीं, जो बचा है वो दे दो, वो खा लेगा, आदमी बूढ़ा है, ऐसा कोई कुछ नहीं है। उस दिन उनकी सहन शक्ति समाप्त हो गई जब harihar kaka के भतीजे का मित्र गांव से, शहर से जो है गांव आया हुआ था। उसके लिए बहुत सारे भोजन बनाए गए, बहुत सारा व्यंजन बनाया गया। तो harihar kaka ने भी सोचा कि उनके लिए खूब अच्छे अच्छे व्यंजन उन्हें मिलेंगे, लेकिन अंत में उनके पास फिर वही रूखा सूखा खाना आया, तो उन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गई। जब उन्हें गुस्सा आई तो क्या हुआ, harihar kaka आग बबूला हो गए। उन्हें इतनी ज़्यादा गुस्सा आई कि उन्होंने थाली उठाकर आंगन में फेंक दी कि तुम सब तो इतना अच्छा अच्छा व्यंजन खा रहे हो और मुझे इतना बस रूखा सूखा खाना दे रहे हो, अरे घर में जो बना है वो तो मुझे दो। उन्होंने अच्छी चीज़ की डिमांड नहीं करी, लेकिन घर में जो अच्छा साफ सुथरा बढ़िया खाना मिल रहा है वो तो मुझे दो, रूखा सूखा खाना क्यों दे रहे हो।
अब उन बहुओं को बहुत ज्यादा खरी खोटी सुनाई, यानी भाइयों की जो बीबियां थी उनको खूब खरी खोटी सुनाई कि इस तरीके से खाना देते हैं। ठाकुरबाड़ी के पुजारी उस समय मंदिर के कार्य के लिए दालान में उपस्थित थे। जो ठाकुरबाड़ी थी वहां के जो पुजारी थे वो दालान में कुछ काम के लिए वहीं पर उपस्थित थे। अब उन्होंने देख लिया। अब ये जाकर कहाँ को बता, किसको बताया, मठाधीश को बताया। उन्होंने मंदिर पहुंचकर इस घटना की सूचना महंत को दी, यानी मठाधीश को दी। महंत इसे शुभ संकेत समझा। अब उसे भी चालाकी सूझी, भाई परिवार वाले अगर जमीन के पीछे पड़े हैं तो मठाधीश, मठ के पास भी खूब सारी जमीन थी। उसने कहा चलो हम भी जमीन बढ़ा लेते हैं। तो उन्होंने भी जमीन बढ़ाने की कोशिश शुरू करनी कि भाई ये तो शुभ संकेत समझा, और सारे लोग harihar kaka के घर की तरफ निकल पड़े। महंत काका को समझा बुझाकर ठाकुरबाड़ी ले आए। उनको समझाया बुझाया कि चलिए हम लोग ठाकुरबाड़ी चलते हैं। उन्होंने संसार की निंदा शुरू कर दी। अब उनको पटाना शुरू कर दिया कि किसी तरीके से ये यहीं पे रहने लगे। दुनिया स्वार्थी कहने लगेगी, ईश्वर की महिमा का गुणगान करने लगे। महंत ने harihar kaka को समझाया कि अपनी जमीन मंदिर के नाम लिख दो, जिससे तुम्हें बैकुंठ की प्राप्ति होगी। अब लालच क्या दिया कि मरने के बाद तुमको ईश्वर की, ईश्वर के घर के साथ रहना पड़ेगा, ईश्वर के साथ तुमको मिलने का, तुम अपनी सारी जमीन मठ। अब मेन मुद्दा उन्होंने अब बताया कि मठ को दे दो। अब क्या हुआ, तुम्हें हमेशा याद या, याद करेंगे, यानी कौन याद करेगा, ईश्वर, हम लोग याद करेंगे और तुम तो ईश्वर के साथ रहोगे जाके। harihar kaka उसकी बातों को ध्यान से सुनते रहे। वे दुविधा में पड़ गए। अब उन्हें कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था। अब उन्होंने सोचा कि एक तो घर में जब भी लोग हमा, हमारी सेवा नहीं कर रहे हैं, कम से कम मैं यहीं दे देता हूँ। अब वो दुविधा होती ना कि किसको दे दें, कहाँ रहें, वो एक सिचुएशन से harihar kaka गुजर रहे थे। अब उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि वो महंत की बात माने कि वापस अपने घर चले जाएं। तो ये दुविधा इस समय harihar kaka फेस कर रहे थे। महंत ने ठाकुर बाड़ी में ही उनके रहने और खाने पीने का इंतजाम कर दिया। जब लेके आए भाई वहां तो खाना पीना मिल नहीं रहा था, तो वो उनको यहाँ लेकर आए और बोला कि आप यहीं रहिए और यहीं खाइए पीजिए, व्यवस्था करवा दी। जैसे इस घटना की सूचना उनके भाइयों को लगी वैसे ही उन्हें मनाने के लिए फिर ठाकुर बाड़ी पहुंचे। अब ये जब घटना घटी तो उस समय भाई घर पर नहीं थे। जब लगी कि भाई ये तो वहीं रह रहे हैं, वापस नहीं आ रहे हैं, तो भाई पहुंच गए भाई वहां पर मनाने के लिए, लेकिन वो असफल रहे। मतलब कि जो है harihar kaka ने साथ में आने के लिए मना कर दिया कि मैं नहीं जाऊंगा। उन्हें मनाने के लिए पर वे घर वापस आने में सफल ना हो सके, मतलब उनको नहीं ला सके। पर अगले ही दिन वे फिर ठाकुरबाड़ी, मतलब भाई फिर से ठाकुरबाड़ी पहुंचे और काका के पांव पकड़कर रोने लगे। अभी तो मनाने गए थे, अब दूसरे दिन क्या पांव पकड़ के रोने लगे कि नहीं आप चलिए, माना कि हमसे गलती हो गई। एक माफी मांगने वाला जो काम होता है वो हुआ और harihar kaka पिघल गए।
उन्होंने अपने दुर्व्यवहार के लिए माफी मांगी। harihar kaka का दिल पसीज गया और वे घर वापस आ गए। अब काका की बहुत सेवा होने लगी कि ऐसा ना हो कि फिर दोबारा ठाकुरबाड़ी जाके रहने लगे। तो एक लालच जो जमीन का था ना, उसके चक्कर में इन्होंने कहा फिर से कि नहीं ठीक है। अब उनकी खूब सारी पहले से ज्यादा सेवा होने लगी। उन्हें जिस किसी वस्तु की इच्छा होती आवाज लगा देते और तुरंत उन्हें मिल जाती। गांव में काका की चर्चा होने लगी, यानी सभी लोग गांव में जो है वो काका की बात करने लगे। घर के सदस्य जमीन अपने नाम लिखवाने का प्रयत्न करने लगे। अब वो लोग सोचे कि यार कितने दिन तक सेवा करेंगे, जमीन लिखाओ छुटकारा पाओ, लेकिन नहीं, अब प्रयास कर रहे थे किसी तरीके से प्रयास सफल हो जाए, लेकिन वो प्रयास पूरा नहीं हो रहा। परंतु हरि काका के समक्ष अनेक ऐसे उदाहरण थे जिन्होंने जीते जी अपनी जमीन अपने रिश्तेदारों के नाम कर दी और उनका जीना दुर्भर हो गया। ऐसे उन्होंने बहुत से उदाहरण देखे थे कि लोग जीवित हैं और उन्होंने जीते जी अपने परिवार वालों को जमीन दे दी और जब जमीन मिल गई तो उनको धुतकार दिया, बहुत परेशान करने लगे, घर से निकालने लगे। ऐसे बहुत सारे उदाहरण थे। तो इसको देखते हुए harihar kaka अपने परिवार वालों के नाम जमीन नहीं कर रहे थे। अब इसके आगे का घटनाक्रम क्या रहता है, महंत भी मौका देखते ही उनके पास आ जाते। अब घर में क्या होता, घर वाले तो सेवा कर ही रहे थे, महंत भी बीच बीच में आके उनको समझाने लगते कि नहीं आप अपनी जमीन जो है ठाकुरबाड़ी को दे दीजिए, वहां पे आप अच्छी देखभाल होगी, आपकी देखभाल होगी, आप वहीं रहेगा। मतलब तरह तरह से उनको जो कन्विंस किया जा रहा था कि आप जमीन हमें दे दीजिए, आप जमीन हमें दे दीजिए। पर काका के कान पे जू ना रेंगती। कुछ समय बाद महंत की चिंताएं बढ़ने लगी। वे इस कार्य का उपाय सोचने लगे कि किस तरीके से जमीन, अब वो तो आदमी अच्छा खासा पावरफुल वाला था, अब उसने जब समझाने वगैरह से बात नहीं मानी तो अब उसने उसका उपाय सोचना शुरू किया। क्या उपाय सोचा? एक दिन योजना बनाकर महंत ने अपने आदमियों को भाला, गंडासा और बंदूक से लैस करके काका का अपहरण करवा लिया। उनको वहां से किडनैप करा के, किडनैप करा के कहाँ ले आए? ठाकुरबाड़ी ले आए। harihar kaka के भाइयों एवं गांव के लोगों ने जब खबर लगी तब वे ठाकुर ठाकुरबाड़ी पहुंच गए। जब भाई ठाकुरबाड़ी ले आए, harihar kaka को किडनैप करके कहाँ ले आए? ठाकुरबाड़ी ले आए। अब ठाकुरबाड़ी ले आए, जब इसकी खबर भाइयों को लगी तो गांव वाले और सभी जो हैं वो कहाँ पहुंचे? ठाकुरबाड़ी की काका को छुड़वाएंगे, क्योंकि वो लोग लेकर गए हैं। उन्होंने मंदिर का दरवाजा खुलवाने का प्रयत्न किया पर वे असफल रहे। उन्होंने बहुत कोशिश करी कि मंदिर का दरवाजा खुल जाए, लेकिन वो असफल रहे। तब उन्होंने पुलिस को बुला लिया। मंदिर के अंदर महंत ने उसके आदमियों ने काका से जबरदस्ती कुछ सादे कागजों पर अंगूठों के निशान ले लिए। इधर जबरदस्ती क्या किया महंत ने, जब किडनैप करके लेकर आया तो मंदिर के अंदर उसने महंत से सादे कागज पर अंगूठों के निशान ले लिए। काका महंत के इस रूप को देखकर हैरान हो गए। पुलिस ने बहुत मुश्किल के बाद दरवाजा खुलवाया, परंतु उन्हें अंदर कोई भी हलचल नहीं दिखाई दे रही थी। मतलब अब जैसे ही वो अंदर पहुंचे, अंदर एकदम शांति थी, कहीं कोई कुछ नहीं था, सब अपने अपने काम में एकदम शांति लिख रही थी, कुछ नहीं था। मगर महंत तो उनसे कागज पे साइन ले चुका था। अब आगे तभी एक कमरे से धक्का मारने की आवाज आई। काका अब काका को बांध के रखा हुआ था उन लोगों ने, बांध के रखा हुआ, तो काका ने पैर से किसी चीज को धक्का दिया जिससे लगा कि हाँ आवाज आई। तो पुलिस वालों ने वो दरवाजा खुलवाया। पुलिस ने ताला तोड़कर देखा तो काका रस्सियों से बंधे मिले। उनके मुंह में कपड़ा ठुसा हुआ था। उन्हें बंधन से मुक्त कराकर उनके भाई उन्हें घर ले आए। अब इतनी ज्यादा उनके साथ हुआ था, उनको वापस घर लेके आए उनके भाई। अब उनका बहुत ध्यान रखा जाने लगा। दो तीन लोग रात में उन्हें घेर कर सोचे कि वो रात में अकेले ऐसा ना फिर से उठा के लेके चले जाएं। तो रात में जब वो सोते तो काफी लोग उनके आसपास में रहते। जब वे गांव जाते तब भी हथियारों से लैस दो तीन व्यक्ति उनके साथ जाते। उन पर फिर से दबाव डाला जाने लगा कि वे अपनी जमीन अपने भाइयों के नाम कर दे। अब भाई सेवा तो कर रहे थे, लेकिन भाइयों ने भी दबाव डालना शुरू कर दिया कि नहीं, हम आपकी इतनी सेवा कर रहे हैं, अब अपनी जमीन आप हमारे नाम कर दीजिए। तब एक दिन उनकी सहन शक्ति ने जवाब दे दिया। तब उन्होंने एक भयानक रूप, किसकी सहन शक्ति ने? भाइयों की सहन शक्ति ने। भाई बार बार कह रहे थे जमीन हमें दे दीजिए, हमें दे दीजिए, तो भाइयों की सहन शक्ति ने जवाब दे दिया कि यार कितना इनको समझाएंगे, यहाँ जमीन हमको नाम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो तो लालची थे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने भयानक रूप धारण कर लिया। अब इन्होंने वही काम किया जो महंत ने किया था। क्या किया उन्होंने? उन्होंने काका को धमकाते हुए कहा कि सीधे तरीके से तुम हमारे नाम जमीन कर दो, नहीं तो मारकर यहीं घर में गाड़ देंगे और गांव वालों को पता तक नहीं चलेगा। उन्होंने धमकाया कि तुम सीधे से ज़मीन मेरे हवाले कर दो, मतलब हमारे नाम लिख दो, नहीं तो इसी घर में हम तुमको मार के यहीं गाड़ देंगे और किसी को पता तक नहीं चलेगा कि तुम कहाँ चले गए। बोल देंगे कि तुम्हारा अपहरण हो गया, वो लोग ले गए, पहले कर चुके थे तो दोबारा कर लिया। तो इस तरीके से उनको धमकाया जा रहा था। harihar kaka ने जब साफ इनकार कर दिया तो उनके भाइयों ने उन्हें मारना शुरू कर दिया। अब हिंसा पे उतर आए। कहने का मतलब कि उन्होंने पहले तो बातों से समझाया, जब उन्होंने पूरी तरह इनकार कर दिया कि नहीं मैं ज़मीन नहीं दूंगा, तो उनके साथ मारपीट शुरू कर दी, उनको मारना शुरू कर दिया। harihar kaka अपनी रक्षा के लिए चिल्लाने लगे। भाइयों ने उनके मुंह में कपड़ा ठूस दिया। उनके चिल्लाने की आवाज़ सुनकर गांव वाले इकट्ठा होने लगे। महंत तक भी खबर पहुंच गई, वह पुलिस लेकर पहुंच गया। जब गांव तक पहुंची तो महंत तक पहुंचा। अब महंत को इसमें अपना लालच दिखा, तो महंत महंत क्या किया, वो पुलिस लेके, भाई गांव पहले भाई लेके पहुंचे थे, अब महंत लेके पुलिस पहुंच गया। पुलिस ने काका को बंधन मुक्त कराकर उनका बयान लिया। काका ने बताया कि मेरे भाइयों ने जबरदस्ती इन कागजों पर अंगूठे के निशान लिए हैं। उनकी दशा देखकर मालूम हो रहा था कि उनकी पिटाई भी हुई है। पुलिस को भाई बयान देंगे तो उसने भी सबूत दिया कि भाई इन्होंने मेरे से कागज पे साइन लिया है, ऐसा ना हो मेरी ज़मीन ले लें। तो पुलिस ने वो सारे एविडेंस लिए, सब कुछ किया और उनकी हालत देखकर भी लग रहा था कि उनके साथ मारपीट हुई। अब harihar kaka ने पुलिस से सुरक्षा मांग की। अब ना महंत, भाई महंत ने भी उनके ऊपर अटैक किया, भाइयों ने भी किया। अब वो किसके शरण में गए? पुलिस वालों की शरण में गए। क्या बोला?
मान पुलिस वालों से मांगी, अब वे घर में अलग रह रहे हैं, मतलब अब वे घर से अलग रह रहे हैं, ना भाइयों के पास रह रहे हैं ना मठ में रह रहे हैं। उन्होंने एक घर लिया है, वो वहां पर अकेले रहते हैं। उन्होंने अपनी सेवा के लिए एक नौकर रख लिया है, एक नौकर रखते हैं जो उनको समय से खाना पीना दवा वगैरह सब कुछ दे, उनका ख्याल रखे। उन्होंने एक नौकर रखा है। दो चार पुलिसकर्मी उन्हें सुरक्षा दे रहे हैं और उनके पैसों पर मौज कर रहे हैं। भाई ज़मीन इतनी है तो पैसा भी है, तो अब पुलिसकर्मी और नौकर क्या है, ऐश कर रहे हैं। आप सेवा करते तो मेवा मिलती, मगर आपने लालच में तो उनको पहले ही तकलीफ दे दी, अब क्या है, अब बाहर के लोग ऐश कर रहे हैं। फिर एक नेताजी ने उनके समक्ष एक प्रस्ताव रखा। अब जब ये सब देखा गया भाई इनके पास इतनी ज़मीन है, इतना पैसा है और उनके आगे पीछे कोई नहीं है, तो सभी अपने अपने प्रस्ताव लेकर पहुंचते थे। तो नेताजी ने एक बार उनके उनके समक्ष एक प्रस्ताव रखा कि आप एक उच्च विद्यालय अपनी ज़मीन पर खोल दीजिए। उन्होंने क्या बोला, उच्च विद्यालय खोलने पर काका ने इनकार कर दिया। उन्होंने बोला कि हम ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। गांव में अफवाहों का बाजार गर्म हो गया, यानी लोग कहने लगे पता नहीं है क्या करेंगे ज़मीन का, कहीं किसी को किसके इनके मरने के बाद कहाँ जाएगी, किस लिए जाएगी, कुछ पता ही नहीं है। तो सब लोग बहुत तरह तरह की बातें कर रहे थे कि कहाँ मिलेगी, कैसे मिलेगी, कुछ नहीं पता। लोग सोचते हैं कि काके की मृत्यु के बाद महंत साधुओं एवं संतों को बुलाकर जमीन पर कब्जा कर लेगा। लोग सोचने लगे कि जब काका मर जाएंगे तो क्या होगा, महंत आएगा लोग और यहाँ पर इनकी जमीन पर कब्जा कर लेगा। तो ये भी सोच रहे थे। अब काका गूंगेपन का शिकार हो गए हैं और वो रिक्त आंखों से आंखों आकाश की ओर ताकते रहते हैं। मतलब अभी जो प्रेजेंट सिचुएशन क्या है काका की, अब वो एकदम शून्य हो चुके हैं, उन्हें किसी पर विश्वास नहीं रहा है, ना उनके साथ कोई हंसने बोलने वाला है। अब एकदम चुपचाप शांत हो गए हैं और आराम से एक जगह बैठे रहते हैं। तो इस कहानी ने हमें बहुत कुछ सिखाने की कोशिश करी है वर्तमान परिस्थितियों में बुजुर्गों पर हो रहे अत्याचार, यानी उनकी धन दौलत के लिए, जबकि उनके आदर्शों और उनकी बातों, उनकी सीखों को हम धन दौलत मान ना मानकर उनकी द्वारा जुटाई गई संपत्ति को धन दौलत मानते हैं। अगर उनकी सीखों को हम अपना लें तो हमारे पास धन दौलत अपने आप चली आएगी। हम इतनी मेहनत कर लेंगे, इतनी चीज़ें उनकी बातों से सीख लेंगे कि हमको कभी किन्हीं लाइफ में कभी कितनी तकलीफों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये जो कहानी हमें सिखा रही है वर्तमान समय में बुजुर्गों की हो रही दशा के बारे में है। तो हमें ये सीख लेनी चाहिए इस पाठ से कि सेवा करिए तो ही मेवा मिलेगी। यहीं पर आपको बताया गया, अगर भाइयों ने सेवा करी होती तो मरणोपरांत तो उनके भाइयों को वो सारी जमीन मिल गई होती। तो यहाँ पर लालच नहीं करना है, हमको धीरज रखनी है, सेवा करनी है और जो भी हमारे सामने है उनके पूरा सम्मान के साथ देखभाल करना। कह रहा है तो पहला क्वेश्चन जो हमसे पूछ रहा है उसने क्या पूछा है, कथावाचक और harihar kaka के बीच क्या संबंध है और इसके क्या कारण है। इस पाठ के साथ में हमने जब आपको समझाया तो तुमने बताया था ना, हमारे जो मिथिलेश्वर जी यानी इस जो इस पाठ के कथा कथाकार हैं वो और harihar kaka सेम गांव के थे। तो इसी बात को आपको यहाँ लिखना है, किस तरीके उनको बचपन में कंधे पे घुमाते थे, बड़े होकर उनके मित्र बन गए थे, वो बहुत आदर करते थे harihar kaka का, मिथिलेश्वर जी harihar kaka का बहुत आदर करते थे और harihar kaka जो हैं वो कथाकार जी को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। तो ये सारी चीज़ें हम इसे आंसर में हमको लिखनी है। अब ये आंसर हमसे क्या कह रहा है, चलिए देखते हैं। कथावाचक और harihar kaka बीच का स्नेह का संबंध था, उन लोगों के बीच क्या स्नेह का संबंध था। इसके कई कारण हैं। पहला, harihar kaka कथावाचक के पड़ोसी थे, यानी कि कथावाचक हमारे मिथिलेश्वर जी, ध्यान से ध्यान रखिएगा, कथावाचक यानी कि जो हमें कहानी सुना रहे हैं, जिन्होंने इस कहानी को लिखा है, उनके बारे में हमारे बात करनी है, वो harihar kaka के पड़ोसी थे। दूसरा, harihar kaka ने कथावाचक को बहुत प्यार दुलार दिया था, यानी कि वो बचपन से जो रहे बहुत ज़्यादा प्यार किया था, बहुत ज़्यादा प्यार, क्योंकि उन harihar kaka के कोई बच्चे नहीं थे। और क्या होता था कि जब भी हमारे कथावाचक उनके पास जाते तो वो सारा दुलार वो उस उनके ऊपर निछावर कर देते थे। harihar kaka उसे बचपन से अपने कंधों पर बिठाकर गांव भर में घुमाया करते थे। किसको? हमारे लेखक को। उनको कंधे पर बिठाते थे और पूरे गांव में घुमा के लेकर आते थे। harihar kaka की कोई संतान नहीं थी, इसलिए वे कथावाचक को एक पिता की तरह प्यार और देखभाल करते थे। यानी कि जो हमारे harihar kaka हैं उनकी कोई संतान नहीं थी, तो जब भी कथावाचक उनके पास पहुंचते तो प्यार, जो पिता का एक प्यार होता है, वो सारा harihar kaka अपने बच्चों उनको कथावाचक को दे देते थे, क्योंकि उनके तो कोई बच्चा नहीं था, किसको देते वो, तो वो हमेशा उनको दे देते थे। तो यहाँ पर जब लेखक बड़ा हुआ तो उनकी पहली मित्रता harihar kaka के साथ हुई। अब होता है ना, जब बड़े हो जाते हैं तो हमारे पिताजी हमारे मित्र बन जाते हैं, तो वही कंडीशन हुई यहाँ पर। जब मैं हमारे कथावाचक बड़े हुए तो harihar kaka उनके मित्र बन गए। वे उनसे कुछ नहीं छिपाते थे। इन्हीं का इन्हीं कारणों के कारण उन दोनों के बीच उम्र का अंतर होते हुए भी गहरा आत्मीय पूर्ण संबंध था। क्या कथावाचक harihar kaka से कुछ भी नहीं छिपाते थे, तो दोनों के बीच बहुत गहरी मित्रता हो गई थी। आत्मीयता होता है ना, हर एक चीज़ अब दूसरे को बता देना, तो वो वही उन दोनों के बीच में संबंध था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा, harihar kaka को महंत और भाई एक ही श्रेणी के क्यों लगने लगे? भाई दोनों ने ही तो उनकी जमीन हथियाने के लिए कोशिश करी थी, तो इसीलिए वो दोनों एक ही श्रेणी में आ गए। अब इसको हम कैसे लिखेंगे? सबसे पहले harihar kaka के साथ महंत ने जो किया वो लिखना है, फिर भाइयों के साथ किया, भाइयों ने जो किया वो लिखना है, और इस तरीके से ये आंसर एक्सप्लेन कर देंगे हम। चलिए देखें कैसे एक्सप्लेन करेंगे हम। harihar kaka को अपने भाई और महंत में कोई अंतर नहीं लगा क्योंकि दोनों ही स्वार्थी थे जो अपना काम निकालने की फिराक में थे। काम निकालना यानी जमीन हथियाने की फिराक में थे। harihar kaka के पास पंद्रह बीघे ये जमीन थी, उनकी कोई संतान नहीं थी, इसलिए महंत और harihar kaka के भाई उनके उनकी जमीन को अपने नाम लिखवाना चाहते थे। मतलब harihar kaka की कोई जमीन नहीं थी, तो अब उनकी कोई संतान नहीं थी, सॉरी संतान नहीं होने के कारण अब उनकी जमीन उनके मरने के बाद किसको जाएगी? तो भाई भी चाहते थे वो जमीन हमारे पास आ जाए और महंत भी जानते थे कि जमीन हमारे पास में आ जाए। तो उस अब ये दोनों परिस्थितियां दोनों तो सेम ही चाह रहे हैं, तो दोनों एक ही श्रेणी में आएंगे। तो भाई उन्हें उनकी ज़मीन के लिए रख रहे थे, मतलब हमको अगर ज़मीन मिलेगी इसके लालच में वो harihar kaka को रख रहे थे। वहीं दूसरी ओर महंत भी एक दिन उन्हें बड़े प्यार से खातिर की और ज़मीन के खातिर ही उन्हें हमेशा वहां रहने के लिए कह रहे थे, ठाकुरबाड़ी नाम करने, ठाकुरबाड़ी के नाम करने के लिए कह रहे थे। काका ने मना करने पर उनका अपहरण करवा लिया। किसने? महंत ने। मारा पीटा, का, कागजों पर साइन भी कराया। तो ये काम किसने लिया? दोनों ने किया, यानी कि भाइयों ने भी किया और महंत ने भी किया, तो इसलिए तो दोनों एक ही श्रेणी में आए। तो ये सारी बात हमको यहाँ पर एक्सप्लेन करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठाकुरबाड़ी के प्रति गांव वालों के मन में अपार श्रद्धा के जो भाव है उससे उनकी किस मनोवृत्ति का पता चलता है? यानी ठाकुरबाड़ी के प्रति, ठाकुरबाड़ी में जो सब कुछ था उसके प्रति गांव वालों के मन में अपार श्रद्धा थी। कारण क्या था कि भाई वहां पर जो भी मन्नत माना जाता वो हमेशा पूर्ण हो जाती थी, इसलिए लोग वहां पर बहुत ज्यादा श्रद्धा रखते थे। कहा जाता है कि गांव के गांव के लोग भोले होते हैं, गांव में जितने भी लोग होते हैं वो बहुत भोले भाले होते हैं। असल में गांव के लोग अंधविश्वासी धर्मपीठ होते हैं। कहने का मतलब उनको जिस तरफ मोड़ दीजिए मुड़ के चल देते हैं, वो सोचने की कोशिश नहीं करते, मतलब अंधविश्वासी होते हैं। अगर उन्हें कोई चीज दिखा दी जाए तो वो उसी के पीछे चल देंगे। मंदिर जैसे स्थान को पवित्र, निष्कलंक जान का का प्रतीक मानते हैं, यानी कि वो मानते हैं कि मंदिर एकदम पवित्र होता है, यहाँ पे कुछ भी गलत नहीं हो सकता, ऐसा वहां के लोगों का मानना था। लेकिन महंत ने ऐसा नहीं किया। महंत ने उसी मंदिर में लाकर harihar kaka के साथ बुरा कार्य किया था, उन्हें मारा था, पीटा था, उन्हें बंधक बनाकर रखा था, उनका अपहरण किया था। ये सारे काम कहाँ हुए थे? मंदिर पे ही हुए थे। मगर लोग तो कहते थे कि यहाँ पे कभी कोई गलत कार्य नहीं हो सकता। पुजारी, पुरोहित, महंत जै, जैसे जितने भी धर्म के ठेकेदार हैं उन पर अगाध श्रद्धा रखते हैं, यानी कि जितने भी लोग हैं, जो गांव के लोग होते हैं, ऐसे लोगों को एकदम प्रभु यानी ईश्वर की तरह सम्मान देते हैं। वे चाहे कितने भी पतित, स्वार्थी और नीच हों, पर उनका विरोध कभी नहीं करते। वे डरते रहते हैं कि अगर हम इनका विरोध करेंगे तो ईश्वर हमारे विरोध विरुद्ध में आ जाएंगे, हमको प्रताड़ित, हमको दंड देंगे। तो उन्हें लगता है कि अगर हम इनको तकलीफ देंगे, इनके विरोध में जाएंगे तो ईश्वर हमको बहुत ज़्यादा हमसे गुस्सा हो जाएंगे, तो इसलिए मारे डर के कभी भी इनका विरोध नहीं करते हैं। इसी कारण ठाकुर बाड़ी के प्रति गांव वालों में अपार श्रद्धा थी। उनका हर सुख दुख उनसे जुड़ा था, यानी कि अगर वो दुखी होते तो भी ठाकुर बाड़ी जाते, खुश होते तो भी धन्यवाद करने के लिए ठाकुर बाड़ी जाते। यानी कि गांव वालों की अपार श्रद्धा थी उस ठाकुर बाड़ी के अंदर, क्योंकि वो बहुत भोले होते हैं, अंधविश्वासी होते हैं कि वो जो जैसा उनको समझाया जाता है वो वैसा समझ लेते हैं, वो उसके पीछे के लॉजिक्स को नहीं जानना चाहते और ना ही जान पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनपढ़ होते हुए भी harihar kaka दुनिया की बेहतर समझ रखते थे, कहानी के आधार पर स्पष्ट कीजिए। जाहिर थी बात थी, उन्हें दुनियादारी की अगर फिक्र ना, अगर समझदारी नहीं होती तो वो अपनी जमीन कब की अपने भाइयों के नाम कर चुके होते। उन्होंने सब कुछ देखा समझा, तभी तो अपनी जमीन उन भाइयों के नाम नहीं करी, तभी तो उनकी असलियत सामने आई। तो उसको यहाँ पर हमें लिखना है। harihar kaka अनपढ़ थे, फिर भी उन्हें दुनियादारी की बेहद समझ थी। उनके भाई भाई लोग उनसे जबरदस्ती ज़मीन अपने नाम करवाने के लिए डराते थे, तो उन्हें गांव में दिखावा करके ज़मीन हथियाने वाले की याद आ जाती। यानी कि जब उनसे बोलते कि हमको ज़मीन दे दो तो उन्हें याद आ जाता कि हाँ उनके साथ भी ऐसा ही हुआ था, उन्होंने भी ज़मीन अपने रिश्तेदार के नाम कर दी थी और उनके साथ क्या बुरा कर्म हुआ था, तो उन्हें वो सारी चीज़ें याद आ जाती थी। काका उन्हें दुखी होते देखा है, इसलिए उन्होंने ठान लिया कि चाहे महंत उकसाए चाहे भाई दिखावा करे, वह ज़मीन किसी को नहीं देंगे। उन्हें समझ जान गए थे अगर मैं जिसके भी नाम ज़मीन कर दूंगा मेरे पास कुछ नहीं रहेगा, उसी पल से मेरे लिए दुर्दशा का समय शुरू हो जाएगा। तो उन्होंने ठान लिया था हम अपनी ज़मीन अपने जीते जी किसी को भी नहीं देंगे। एक बार महंत के उकसाने पर भाइयों के प्रति धोखा नहीं करना चाहते थे, परंतु जब भाइयों ने भी धोखा दिया तो उन्हें समझ में आ गया कि उनके प्रति कोई प्यार नहीं है, जो प्यार दिखाते हैं वह केवल जायदाद के लिए। महंत उनको जब ले लेकर आया था, एक दिन जब घर में खाने पीने को लेकर परेशानी हो गई थी तो महंत उनको एक दिन के लिए मठ ले आए थे और मठ में लाकर उनको बहुत समझाया था कि मठ के नाम कर दो, भाई तुम्हारे बुरे हैं, ये है, बहुत कुछ बोला था। लेकिन तब भी उन्होंने भाइयों के खिलाफ कुछ नहीं सोचा था, वो वापस आ गए थे। लेकिन जब भाइयों ने उनके साथ ऐसा किया तो उन्हें समझ में आ गया कि मेरे भाइयों में ये मेरे लिए कोई भी प्यार नहीं है, वो सिर्फ ये ज़मीन चाहते हैं। तो यहाँ पर ये समझ में आता है कि harihar kaka अनपढ़ जरूर थे, लेकिन उन्हें दुनिया देखी हुई थी, वो जानते थे कि क्या चीज़ अच्छा है और क्या चीज़ बुरा है। तो ये वक्तव्य यहाँ पर डाल के आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, harihar kaka को जबरन उठा ले जाने वाला कौन थे, उन्होंने उनके साथ कैसा व्यवहार किया? तो यहाँ पर आपको बताना है कि harihar kaka को जबरन कौन उठा ले गए थे, महंत के आदमी। महंत ने अपहरण कराया था, फिर वहां पर ले जाकर उनको बांधा था, बांध के उनसे कागज पर साइन लिए थे, मारपीट किया था और बंधन मुंह में कपड़ा ठूस दिया था। ये सारी चीजें आपको इस पार्ट, इस वाले आंसर में लिखना है। कौन थे, तो वो तो कुछ आदमी थे जो बंदूक, गड़ासा और भाला लेकर आए थे और किसके भेजे थे? महंत के भेजे थे। उसने उनको अपहरण करवाया था। harihar kaka को जबरन उठा ले जाने वाले महंत के आदमी थे। उसने harihar kaka को कई बार जमीन जायदाद ठाकुरबाड़ी के नाम कर देने को कहा था, परंतु वो नहीं मान रहे थे। महंत ने अपने चेले साधु संत के साथ मिलकर उनके हाथ पैर बांध दिए, मुंह पे कपड़ा ठूस दिया और जबरदस्ती अंगूठे के साइन लिए। उन्हें एक कमरे में बंद कर दिया। जब पुलिस आई तो स्वयं गुप्त दरवाजे से भाग गए, यानी कि जब पुलिस आई तो वो लोग पीछे से भाग गए और harihar kaka को वहां पर बंधा हुआ छोड़कर चले गए। तो ये सारी चीज यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, harihar kaka के मामले में गांव वालों की क्या राय थी और उस, उसके क्या कारण थे? harihar kaka के बारे में गांव वाले क्या सोचते थे? तो यहाँ पर उनके, उनके, उनके क्या कारण थे, अगर वो सोच रहे हैं तो कारण क्या थे, ये सारी चीजें लिखनी है। ये सभी दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, बहुत ध्यान से पढ़ते चलिएगा। कहानी के आधार पर गांव के लोगों को बिना बताए चल गया था, यानी कि गांव में जितना भी सब कुछ घटा था वो वहां पर सबको पता चल गया था। harihar kaka को उनके भाई नहीं पूछते थे, इसलिए सुख आराम का प्रलोभन देकर महंत उन्हें अपने साथ ले गया। भाई मन्नत करके काका को वापस ले आए थे। ठीक है, अभी पहले हम सारा वक्तव्य बताएंगे तभी गांव वालों की सोच हम सामने रख पाएंगे ना, तो वो हमें पहले स्पष्ट करना है। इस तरह गांव के लोग दो पक्षों में बैठ गए थे। कुछ लोग महंत की तरफ थे जो चाहते थे कि काका अपनी जमीन धर्म के नाम पर ठाकुरबाड़ी को दे दें ताकि उन्हें सुख आराम मिले, मृत्यु के बाद मोक्ष मिले और यश मिले। महंत जी ही हैं और सब कुछ जानता है, यानी महंत ज्ञानी है और वो सब कुछ जानते हैं। महंत, क्योंकि हमने बताया ना गांव वाले महंत को प्रभु के पद पर रखते थे कि ईश्वर हैं वो। लेकिन दूसरे पक्ष के लोग कहते थे कि जमीन परिवार वालों को दी जानी चाहिए। उनका कहना था कि इससे उनके परिवार का पेट भरेगा, मंदिर को जमीन देना अन्याय है। इस तरह दोनों पक्ष अपने अपने हिसाब से सोच रहे थे, परंतु harihar kaka के बारे में कोई नहीं सोच रहा था। इन बातों का एक कारण यह था कि काका विधुर थे और उनके कोई संतान भी नहीं थी। पंद्रह बीघे जमीन के लिए उनका लालच स्वाभाविक था। यानी कि गांव के लोग जो है वो दो पक्षों में बट गए थे, एक भाई का पक्ष और एक महंत का पक्ष। मगर इन पक्षों के बावजूद कोई भी महंत के harihar kaka के बारे में नहीं सोच रहा था कि harihar kaka को कहाँ सुख मिलेगा, कहाँ उनको लाभ मिलेगा। तो यहाँ पर आप जो गांव वाले दो पक्ष में बटे थे उस चीज को आप यहाँ पर एक्सप्लेन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहानी के आधार पर स्पष्ट कीजिए कि लेखक ने यह क्यों कहा अज्ञान की स्थिति में ही मनुष्य की मृत्यु से डरते हैं, ज्ञान होने के बाद तो आदमी आवश्यकता पड़ने पर मृत्यु को वर्ण करने के लिए तैयार हो जाता है। तो ये जो वक्तव्य बोला गया है हमें ये बताना है।
तो इसको हम किस तरीके से स्पष्ट करेंगे? देखिए, जब काका को असलियत पता चली तो उन्हें समझ में आ गया कि सब लोग उनकी जमीन जायदाद के पीछे पड़े हैं। मतलब जब महंत ने भी उनके ऊपर अत्याचार किया और भाइयों ने भी किया तो अंत में काका को ये चीज समझ में आ गई कि ये सब के सब हमारी जमीन चाहते हैं, मुझे कोई नहीं चाहता, सब मेरी जमीन चाहते हैं। वे सभी लोग याद आ गए, मतलब जिन्होंने उनके साथ किया था, जिन्होंने परिवार वालों को मोह माया में आकर अपनी जमीन उनके नाम कर दी थी, वो सारे लोग याद आए जब परिवार वालों की मोह माया में आकर उन्होंने अपनी जमीन परिवार वालों को दे दी और मृत्यु तक तिल तिल करके मरते रहे। यानी कि जब मृत्यु आई तो एकदम परेशान हो कर करके मरे कि उनको पानी देने वाला भी उनके मुंह में कोई नहीं था, दाने दाने को मोहताज हो गए थे। इसलिए उन्होंने सोचा कि इस तरह रहने से तो एक बार मरना अच्छा है, तिल तिल करके मरने से अच्छा है हम एक बार में ही मर जाएं। तो ये चीज उन्होंने harihar kaka ने सोची, जीते जी जमीन किसी को नहीं देंगे, ये लोग मुझे एक बार में ही मार दें, मैं तो जमीन नहीं देने वाला, चाहे तो मुझे एक बार में मार दें, जमीन दे देंगे तब तो तिल तिल करके मरेंगे और हम नहीं दे रहे हैं तो तुम एक बार में ही खत्म कर दो। अतः लेखक ने कहा कि अज्ञान की स्थिति में मनुष्य मृत्यु से डरता है, परंतु ज्ञान होने पर मृत्यु वरण को तैयार हो जाता है। कहने का यहाँ मतलब है, जब हमें पता है कि अगर हमने ये काम किया तो मेरी मृत्यु बहुत मुश्किल हो जाएगी, तो वो फिर मृत्यु से डरना वो बंद कर देता है कि ठीक है चलो तुम एक ही मरना तो है ही है हमको, जब तुम हमसे जमीन ले लोगे तो हम बुरी मौत मरेंगे, और नहीं तो तुम अभी एक ही बार में मार दो और जमीन ले लो। तो उन्होंने इस समय जब उन्होंने ये इनकार किया कि मैं किसी को जमीन नहीं दूंगा, तो उस समय हरि का, harihar kaka को ज्ञान आ गया था कि अगर मैंने जमीन दे दी तो मेरी मृत्यु बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा ठीक है मैं जमीन नहीं देता, तुम्हें मारना है तो मार लो, मैं तुमको जमीन नहीं दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, समाज में रिश्तों की क्या अहमियत है, इस विषय पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। देखिए समाज में अगर हम देखने चलेंगे तो अच्छे भी हैं और बुरे भी हैं। इसमें आप अपने क्या विचार पर, आप अपने आसपास जैसे रिश्तों को देखते हैं समझते हैं, वैसे विचार आपको यहाँ प्रकट करने हैं। यहाँ पर देखते हैं कि हमने कौन से विचार प्रकट किए हैं। आज समाज में मानवीय मूल्य व पारिवारिक मूल्य धीरे धीरे समाप्त हो रहे हैं, ये तो हम जानते हैं। देखिए सिंपल सी बात है कि जहां हम पहले ज्वाइंट फैमिलीज में रहते थे, पूरे भरे पूरे परिवार में रहते थे, आज हमारी सिचुएशंस बदल चुकी हैं। तो हम क्या है, आज हम सिंगल फैमिलीज में आ गए, एकल परिवार में आ गए हैं, वो परिवार नहीं है। तो जब हम परिवार के साथ नहीं रहेंगे तो परिवार की फीलिंग्स इतनी नहीं समझेंगे, तो वो चीज़ें यहाँ पर अब समाप्त हो रही हैं। ज़्यादातर व्यक्ति अपने स्वार्थ के लिए रिश्ते निभाते हैं, अपनी आवश्यकताओं के हिसाब से मिलते हैं। अब आवश्यकताओं के मतलब हमें अगर किसी की ज़रूरत है तो ही हम उससे मिलने जाएंगे, नहीं तो हमारे बोल देते हैं हमारे पास समय नहीं है। जाहिर सी बात है आजकल के लोग इतनी भागती दौड़ती ज़िंदगी जी रहे हैं कि उनके पास समय नहीं होता, ये रियल है। लेकिन जब हमारा मतलब पड़ता है तभी हम उस इंसान के पास जाते हैं, ऐसे हम नहीं जाना पसंद करते किसी के पास।
अमीर रिश्तेदारों का सम्मान करते हैं, उनसे मिलने को आतुर रहते हैं, जबकि गरीब रिश्तेदारों से कतराते हैं। केवल स्वार्थ सिद्धि की अहमियत रह गई है। आए दिन हम अखबारों में समाचार पढ़ते हैं कि जमीन जायदाद पैसे जेवर के लिए लोगों की हत्या व अपहरण कैसे नीच कार्य कर किए जाते रहे हैं। तो इसमें जो विचार व्यक्त किए गए, आप चाहें तो उसमें और भी ज्यादा लिख सकते हैं, जो आप सोचते हैं उन्हें भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आपको एक छोटा सा एक रूप प्रस्तुत किया कि आप क्या लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि आपके आसपास harihar kaka जैसी हालत में कोई हो तो आप उसकी मदद कैसे करेंगे? आप कैसे करेंगे? जाहिर सी बात है आप पॉजिटिव वे में ही करेंगे, उसकी मदद जिस तरीके से भी करें आप वहां पर लिख सकते हैं, लेकिन अपनी सोच को पॉजिटिव रखिएगा, एक चीज का ध्यान रखिएगा। अगर आप कोई ऐसा व्यक्ति देखते हैं या मिलता है तो उसको हमें पॉजिटिवली यहाँ पर प्रस्तुत करना है। जैसे यदि हमारे आसपास harihar kaka जैसी हालत में कोई है हो तो हम उसकी पूरी तरह से मदद करने की कोशिश करेंगे, उनसे मिलकर उनके दुख का कारण पता करेंगे, उन्हें एहसास दिलाएंगे कि वे अकेले नहीं हैं। सबसे पहले तो यह विश्वास कराएंगे कि सभी व्यक्ति लालची नहीं होते, क्योंकि अगर जो अपने आप से धोखा खा जाता है ना, अपनों से धोखा खाता है ना, वो किसी पर यकीन नहीं करता। तो इसलिए उनको विश्वास दिलाना ही सबसे मुश्किल काम होता है। फिर इस तरह मौन रहकर एक दूसरे को मौका ना दें, बल्कि उल्लास और उल्लास से शेष जीवन बिताएं। रिश्तेदारों से मिलकर उनसे संबंध सुधारने का प्रयत्न करेंगे और स्वयं सेवी संस्था से मिलकर भी उनकी समस्या को सुलझाने का कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे उन्होंने बताया कि हम उनसे बात करेंगे, उनको विश्वास दिलाएंगे कि सभी लालची नहीं होते, तो वो अपनी मन की बात प्रकट करेंगे। जब मन की बात हमको प्रकट कर देंगे तो उनके रिश्तेदार जो हैं हम उनसे मिलेंगे, उनको कन्विंस करने की कोशिश करेंगे, नहीं तो किसी समाज सेवी संस्था से जाकर मिलेंगे जो उनकी केयर कर सके। तो ये हमने पॉजिटिव नोट रखा। इसके अलावा आप भी अगर कोई सजेशन इसमें दे सकते हैं तो मोस्ट welcome, आप अपने विचार इसके अंदर रख सकते हैं। अब हम अपना लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। harihar kaka के गांव में यदि मीडिया की पहुंच होती तो उनकी क्या स्थिति होती, अपने शब्दों में लिखिए। अब जैसे आजकल की परिस्थितियां हैं कि सभी जगह मीडिया पहुंच जाती है, कुछ भी किसी का कुत्ता कुछ भी हो गया तो वहां भी पहुंच जाती है। तो मीडिया की पहुंच आज तक आजकल हर जगह है, कोई ऐसी जगह नहीं है जहां मीडिया नहीं पहुंच पाए। तो अगर ये जो harihar kaka की परिस्थिति इसमें मीडिया पहुंचती तो उसका क्या प्रारूप होता, इसको आप अपने मन से बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखा है, अगर काका के गांव में मीडिया पहुंच जाती तो सबकी पोल खुल जाती, मान तो भाइयों का पर्दाफाश हो जाता, मीडिया उनके साथ वे अत्याचार को लाइव कवरेज में दिखाती, वे भी व्यक्तियों को अन्याय के ये तस्वीर दिखाई और बताता कि बूढ़े व्यक्ति के लिए किस तरह लोगों के ख्याल बदल जाते हैं और वे फायदा उठाने की सोचने लगते हैं। मीडिया वहां पहुंचकर सबकी पोल खोल देती, महंत व भाइयों का पर्दाफाश हो जाता, अपहरण, धमकाने और जबरन अंगूठा लगवाने के अपराध में उन्हें जेल हो जाती। अगर मीडिया दिखाती तो सभी जगह बात फैल जाती। तो जो गांव में दब गई थी, जहां पुलिस नहीं उन लोगों को पकड़ के लेके गई थी, उनको पकड़ के लेके जाती। हमारे सामने भी गांव की एक प्रवृत्ति पेश करती कि ऐसा गांव में भी होता है।
तो यहाँ पर आप अपने विचारों के साथ इसमें कुछ एड ऑन भी कर सकते हैं। तो कहाँ से शुरू होता है? मिथिलेश्वर द्वारा लिखित लिखी कहानी harihar kaka ग्रामीण परिवेश में रहने वाले एक वृद्ध व्यक्ति की कहानी है। या ग्रामीण परिवेश मतलब गांव में रहने वाले, आसपास गांव में वो एक बूढ़े व्यक्ति की कहानी है जिसे अपना संपूर्ण जीवन सादगी से व्यतीत किया। जीवन के अंतिम पड़ाव पर वह बेबसी और लाचारी का शिकार हो गया। उसके सगे संबंधी सब स्वार्थी होकर अपनी स्वार्थ सिद्धि में लगे हुए थे। यानी कि एक अकेला व्यक्ति था। ऐसा नहीं हम कहेंगे कि उन्होंने शादी नहीं करी, उन्होंने दो बार शादी करी, लेकिन उनकी कोई भी संतान नहीं हुई और उनकी जो दोनों ही पत्नियां थीं वो जल्दी ही स्वर्ग को सिधार भी गईं। तो अब आखिरी में वो अकेले बचे। अब उनके पास धन संपत्ति भी बहुत थी, तो इसी को देखकर जो है सगे संबंधी उनके करीब तो आए, लेकिन अपनी स्वार्थ सिद्धि को उन्होंने पूरा करने के लिए क्या-क्या कृत्य रचे ये भी है, जिससे वो harihar kaka और ज़्यादा परेशान होते चले गए। अंत में बेचारे harihar kaka ने सबका साथ छोड़ दिया और अकेले आ गए थे। तो क्या दिया है, लेखक का harihar kaka से परिचय बचपन का है। हमने बताया था ना कि बचपन से ही लेखक जो हैं उन वृद्ध व्यक्ति से मिलते रहे थे। harihar kaka उनके पड़ोस में रहते थे। उन्होंने उसे अपने बचपन की तरह प्यार और दुलार दिया था। तो मतलब बचपन से ही जितना प्यार दुलार लेखक को मिलना चाहिए वो harihar kaka के थ्रू मिला था उनको। वे उससे अपनी कोई भी बात नहीं छिपाते थे, परंतु पिछले कुछ दिनों की घटी घटनाओं के कारण harihar kaka ने चुप्पी साध ली थी। वे शांत बैठे रहते थे। लेखक के अनुसार उनके पिछले जीवन को जानना अत्यंत आवश्यक है। लेखक का गांव एक कस्बाई शहर आरा से 40 किलोमीटर की दूरी पर है, हसन बाजार बस स्टैंड के पास। गांव की कुल आबादी ढाई तीन हजार है। वे लेखक के गांव के ही रहने वाले हैं। तो अब यहाँ पर क्या बताया कि बचपन से harihar kaka जानते थे, लेखक भाई जाते थे अपने गांव में, तो वहाँ पड़ोस में रहते थे। शुरू से ही बहुत प्यार रहा, दुलार रहा, क्योंकि जैसे कि हमने आपको बताया कि harihar kaka के बच्चे नहीं थे, तो जो है हमारे लेखक से उनका कुछ अलग ही अटैचमेंट था। सारी बातें harihar kaka जो है वो बांटते थे लेखक से। लेकिन पिछले कुछ दिनों से वो एकदम चुप हो गए, एकदम चुप्पी साध ली, किसी से कुछ नहीं बताते। तो इसका कारण है कि पिछले कुछ दिनों से घटी उनके जीवन में जो घटनाएं थी उसकी वजह से वो बहुत आहत थे और अब चुप हो चुके थे। तो लेखक ने सबसे पहले बताया कि उनका गांव कहाँ है। तो उनका गांव कहाँ से बताया उन्होंने, कस्बाई शहर आरा से 40 किलोमीटर दूर उनका गांव है। गांव की आबादी कुल तीन चार हज़ार जो है लोगों की है। और ये जो है ये लेखक के गांव में जो काका हैं वो लेखक के गांव में ही रहते थे। गांव में तीन स्थान प्रमुख थे। कितने? तीन स्थान प्रमुख थे। एक तालाब, दूसरा पुराना बरगद का वृक्ष और तीसरा ठाकुर जी का विशाल मंदिर, जिसे लोग ठाकुर बारी ये भी कहते थे। तो ये तीन चीजें अपने दिमाग में आप बैठा लीजिएगा, ये बहुत ही प्रमुख थी। कहाँ पर? उस गांव में। क्या? एक बरगद का पेड़, एक तालाब और ठाकुर बाड़ी।
यह मंदिर गांव वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ठाकुर बारी की स्थापना कब हुई इसका किसी को विशेष ज्ञान नहीं था। इस संबंध में प्रचलित है कि जब गांव बसा था तो उस समय एक संत इस स्थान पर झोपड़ी बनाकर रहने लगे थे। उस संत ने इस स्थान पर ठाकुर जी की पूजा आरंभ कर दी। लोगों ने धर्म और सेवा भावना से प्रेरित होकर चंदा इकट्ठा करके ठाकुर जी का मंदिर बनवा दिया। उनका मानना है कि यहाँ मांगी गई हर मन्नत जरूर पूरी होती है। ठाकुर बारी के पास काफी जमीन है। पहले harihar kaka नियमित रूप से ठाकुर बारी जाते थे, परंतु परिस्थितिवश अब उन्होंने यहाँ आना बंद कर दिया है। तो अब क्या हुआ, तो इन्होंने ठाकुर बाड़ी जो बहुत अहम है, ये पूरी कहानी में बहुत अहम स्थान रखता है। तो पहले हम ठाकुर बाड़ी के बारे में समझेंगे कि ये कब बसा, किसी को कोई नहीं जानता, लेकिन उसमें लोगों का मानना ये था कि बहुत जब ये गांव बसा था तो तभी एक संत आकर रहे थे और उन्होंने यहाँ पर ठाकुर जी की स्थापना करी थी। लोगों ने आकर चंदा इकट्ठा कर उनका मंदिर बना दिया। अब धीरे धीरे ठाकुर बाड़ी के पास उनकी खुद की बहुत सारी ज़मीन हो गई थी जिस पे खेती होती थी और ठाकुर बाड़ी का भरण पोषण भी होता था। अब ये तो हमने ठाकुर बाड़ी के पास में समझ लिया। आगे बढ़ते हैं, harihar kaka के बारे में देख रहे हैं। harihar kaka के चार भाई हैं, सभी विवाहित हैं, उनके बच्चे भी बड़े हैं। harihar kaka ने दो शादियां की थी, परंतु उन्हें बच्चे नहीं हुए। उनकी दोनों पत्नियां भी जल्दी स्वर्ग सिधार गईं। harihar kaka ने तीसरी शादी बढ़ती उम्र और धार्मिक संस्कारों के कारण नहीं की थी। वे अपने भाइयों के साथ रहने लगे। वे अपने भाइयों के परिवार के साथ ही रहते थे। तो अब क्या थे, उन harihar kaka के चार भाई थे, चारों की शादियां हो चुकी थी, उनके बच्चे भी बड़े हो गए थे। harihar kaka ने शादी करी थी, दो शादियां करी, लेकिन उनके कोई बच्चे नहीं हुए, संतान नहीं हुई। तो अब तीसरी शादी उन्होंने करी नहीं। और अब कब कहाँ रह रहे थे, वो अपने ही भाइयों के साथ रह रहे थे। harihar kaka के पास कुल साठ बीघे खेत था, बहुत ज़्यादा ज़मीन होती है, साठ बीघे खेत। प्रत्येक भाई के हिस्से में पंद्रह बीघे खेत हैं। परिवार के लोग खेती बाड़ी पर निर्भर हैं। भाइयों ने अपनी पत्नियों को harihar kaka की अच्छी प्रकार से सेवा करने के लिए कहा है। कुछ समय तक तो वे भली भांति उनकी सेवा करती रही, परंतु बाद में ना कर सकी। अब क्या सबसे ज्यादा जमीन किसके पास थी? harihar kaka के पास थी, वो थी साठ बीघा, और हर जमीन हर भाई के पास पंद्रह पंद्रह बीघे जमीन थी। तो अब लालचवश ही कहेंगे कि सभी भाइयों ने बोला था कि harihar kaka की जो है सेवा बहुत अच्छे से करिए, अपनी पत्नियों से अपने परिवार वालों से बोल रखा था। कुछ समय तो ये सब चीजें सुचारू रूप से चली, लेकिन कुछ दिन के बाद ये सभी चीजें बंद पड़ गई। एक समय ऐसा आया जब घर में कोई उन्हें पानी देने वाला भी नहीं था। बचा हुआ भोजन उनकी थाली में जाने लगा। उस दिन उनकी सहन शक्ति समाप्त हो गई जब harihar kaka के भतीजे का मित्र शहर से आया। अब क्या था, अब देखिए, अब उनको खाने पानी को भी लोग नहीं पूछ रहे थे। अब घर में एक क्या कहते हैं गैदरिंग हुई, तो किस तरीके से उनके साथ व्यवहार किया गया।
शहर शहर से गांव आया, उसके लिए तरह तरह के स्वादिष्ट व्यंजन बनाए गए। काका ने सोचा कि उन्हें भी स्वादिष्ट व्यंजन खाने को मिलेंगे, परंतु ऐसा नहीं हुआ। उनको वही रूखा सूखा भोजन परोसा गया। harihar kaka आग बबूला हो गए। उन्होंने थाली उठाकर आंगन में फेंक दी और बहुओं को खरी खोटी सुनाने लगे। ठाकुर बाड़ी के पुजारी उस समय मंदिर के कार्य के लिए दालान में उपस्थित थे। उन्होंने मंदिर पहुंचकर इस घटना की सूचना महंत जी को दी। तो अब क्या था भाई, ये लगा कि घर में भाई इतना पकवान बन रहा है तो जाहिर सी बात है कि सभी को वो पकवान खाने को ही मिलेंगे, लेकिन ये नहीं हुआ। harihar kaka को उस दिन भी अच्छा खाना नहीं दिया गया, रूखा सूखा खाना दिया गया। जब उन्होंने देखा तो उन्होंने थाली फेंक दी। जब वो खूब बोलने लगे सबके लिए, तो अब क्या हुआ, जब ये सारी घटना घटित हो रही थी उस समय तो ठाकुर बारी के कुछ पंडित जी जो है वहाँ मौजूद थे। जब उन्होंने सारी चीज़ें देखी सुनी तो जाकर कहा महंत को बताई। मंदिर के जो महंत बड़े पुजारी जो होते हैं उनको जाकर उन्होंने ये सारी चीज़ें बताई। महंत ने इसे शुभ संकेत समझा और सारे लोग harihar kaka के घर की तरफ निकल पड़े, महंत काका को समझाकर ठाकुर बाड़ी ले आने के लिए। अब महंत भी लालची था। अब यहाँ पर देखिए उसका क्या क्या वो था। अब उसने सोचा कि भाई जो है harihar kaka है वो वहाँ खुश नहीं है, प्रसन्न नहीं है, तो अब ऐसा करते हैं उनको मना के हम ठाकुरबाड़ी ले आते हैं। अब उनके पास तो साठ बीघा ज़मीन है, हम उनकी सेवा वेवा करेंगे और बहला फुसला के उनकी साठ बीघा ज़मीन जो है वो ठाकुरबाड़ी के नाम करा लेंगे, उनके पास ज़मीन इतनी सारी है। तो अब यहाँ महंत भी खुश इसलिए था कि उसको वो सारी प्रॉपर्टी अब अपनी होती दिखाई दे रही थी, वो भी स्वार्थी था। उन्होंने संसार की निंदा शुरू कर दी। अब जब महंत वहां पहुंचे harihar kaka के पास तो अब उन्होंने कैसा प्रपंच बनाना शुरू किया। उन्होंने संसार की निंदा शुरू कर दी, दुनिया को स्वार्थी कहने लगे तथा ईश्वर की महिमा का गुणगान करने लगे। महंत ने harihar kaka को समझाया कि अपनी जमीन मंदिर के नाम लिख दो, जिससे तुम्हें बैकुंठ की प्राप्ति होगी तथा लोग तुम्हें हमेशा याद करेंगे। harihar kaka उनकी बातें ध्यान से सुनते रहे। वे दुविधा में पड़ गए। अब उन्हें कोई रास्ता सूझ नहीं रहा था। महंत ने ठाकुर बाड़ी में ही उनके रहने तथा खाने पीने का उचित व्यवस्था करवा दी। अब क्या हुआ, महंत गए और वहां से जो है उसको ले आए, harihar kaka को जाकर ठाकुरबाड़ी में ले आए। अब वहां पे उन्होंने सब बताना कि वही परिवार रिश्तेदार सब मिथ्या होते हैं, तुम भगवान की सेवा में रहो, अपनी ज़मीन यहाँ कर दो, तुम हमेशा यहाँ खुशी रहोगे, मरने के बाद तुमको स्वर्ग की प्राप्ति होगी। सब तरह तरह के बातें जैसे बोला जाता है उस तरीके से उन्होंने बोलना शुरू कर दिया और harihar kaka का वहाँ अच्छे से प्रबंध कर दिया रहने के लिए। अब harihar kaka भी थोड़ा सा दुविधा में पड़ गए, क्या हमें इतनी ज़मीन ठाकुरबाड़ी के नाम करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, जो भी है। जैसे ही इस घटना की सूचना उनके भाइयों को लगी वैसे ही वे उन्हें मनाने के लिए फिर से ठाकुरबाड़ी पहुंचे।
पर वे उन्हें घर वापस लाने में सफल ना हो सके। पर अगले ही दिन वे ठाकुर ठाकुरबाड़ी पहुंचे और काका के पांव पकड़कर रोने लगे। उनसे अपने दुर्व्यवहार के लिए काफी माफी मांगे मांगने लगे। harihar kaka का दिल पसीज गया, वे घर वापस आ गए। अब काका को बहुत बहुत सेवा होने लगी। उन्हें जिस किसी वस्तु की इच्छा होती तो आवाज लगा देते, परंतु उन्हें तुरंत मिल जाती, वह वस्तु उन्हें तुरंत मिल जाती। गांव में काका की चर्चा होने लगी। तो अब क्या हुआ कि जो है harihar kaka को भाई इस तरीके से ले गए तो उनको फिर से वापस ले आए उनके भाई, जाकर मना बुझा के फिर से वापस ले आए। अब घर में बड़ी उनकी सेवा भाव भगत होने लगा, जो कुछ मांगते उनको तुरंत मिलता, सब होता। अब गांव में भी harihar kaka की बड़ी चर्चा हो रही थी। घर के सदस्य जमीन अपने नाम लिखवाने का प्रयत्न करने लगे, परंतु हरि का harihar kaka के समक्ष अनेक ऐसे उदाहरण थे जिन्होंने जीते जी अपनी जमीन अपने रिश्तेदारों के नाम लिख दी थी और बाद में पछताते रहे। महंत भी मौका देखते ही उनके पास आ जाते और उन्हें समझाते। तो अब बच्चे क्या कह रहे, जो भाई थे उनके, जो भाई बना लाए थे, अब बहुत सेवा कर रहे थे तो उसी प्यार प्यार में बार बार बोलते थे कि भाई आप ज़मीन हमारे नाम कर दीजिए, ज़मीन हमारे नाम कर दीजिए। बस harihar kaka भी भाई काफ़ी एजेड थे, इतना सब कुछ देख चुके थे, समझ चुके थे, तो वो जानते थे कि उनके सामने ऐसे बहुत से उदाहरण थे कि बहुत से लोगों ने अपने जीवन में जो है वो चीज़ें दे दी, अपनी ज़मीन प्रॉपर्टी जो है सब दे दी थी और उसके बाद उनकी कोई भी देखभाल करने वाला नहीं रहता था, उनको निकाल के बाहर कर दिया जाता था। और कभी कभी महंत भी जो है उनको बार बार आते रहते थे घर समझाने के लिए कि भाई प्रॉपर्टी दे दो, ठाकुरबाड़ी के नाम कर दो। तो इस तरीके से जो है harihar kaka को दोनों तरफ से प्रेशर पड़ रहा था जमीन के लिए, भाइयों की तरफ से भी और महंत जी के तरफ से भी। कुछ समय बाद महंत जी की चिंताएं बढ़ने लगी। अब महंत भी चाहते थे कि भाई ज़मीन उनके पास में आ जाए, तो वो भी बार बार जा ही रहे थे। तो क्या हुआ, उनकी चिंताएं बढ़ने लगी। वे इस कार्य का उपाय सोचने लगे। एक दिन योजना बनाकर महंत ने अपने आदमियों को भाला, गड़ासा और बंदूक से लैस करके काका का अपहरण करवा लिया दिया। harihar kaka के भाइयों एवं गांव के लोगों ने जब खबर लगी तब वे ठाकुरबाड़ी जा पहुंचे। अब महंत बार बार जा रहे थे, समझा रहे थे कि भैया हमको दे दो, दे दो, दे दो, लेकिन वो नहीं दे रहे थे, मान नहीं रहे थे harihar kaka कि नहीं हम भाई क्यों जमीन अपनी भाई ठाकुरबाड़ी के नाम कर दें। अब वो चिंतित हो गए तो उन्होंने भी अब क्या किया कि भाई उनका अपहरण करा लिया। महंत के बहुत सारे आदमी गए, लेकर गए और वहां से अपहरण करा के उन्हें ठाकुरबाड़ी ले आए। जब गांव वाले भाइयों को पता चला तो भाई सब पहुंच गए ठाकुरबाड़ी उनको छुड़ाने के लिए। उन्होंने मंदिर का दरवाजा खुलवाने का प्रयत्न किया पर वे असफल रहे। तब उन्होंने पुलिस को बुला लिया। मंदिर के अंदर महंत एवं उनके आदमियों ने काका से जबरदस्ती कुछ सादे कागजों पर अंगूठा निशान ले लिए।
काका महंत के इस रूप को देखकर हैरान हो गए। पुलिस ने बहुत मुश्किल से मंदिर का दरवाजा खुलवाया, परंतु उन्हें अंदर कोई हलचल दिखाई नहीं दी। तभी एक कमरे से धक्का मारने की आवाज आई। पुलिस ने ताला ताला तोड़कर देखा तो काका रस्सियों से बंधे मिले। उनके मुंह पर कपड़ा ठूसा हुआ था। उन्हें बंधन से मुक्त करवा के उनके भाई उन्हें घर ले आए। अब देखिए, महंत को जब सीधी उंगली से घी निकलता ना दिखाई दिया तो उसने अपनी उंगली को टेढ़ा कर लिया, उसे जबरदस्ती किया, अपहरण कर लिया। और जब सबने खुलवाने की कोशिश करी तो दरवाज़ा नहीं खोला। पुलिस को बुलाया गया। पुलिस ने भी जैसे तैसे बहुत मेहनत करके मंदिर का दरवाज़ा खोला, देखा अंदर एकदम सन्नाटा, कोई है ही नहीं। तो फिर एकदम से कुछ धक्का देने की आवाज़ आई, तो महंत काका जो हैं वो थोड़ा सा धक्का दे रहे थे ताकि उनको सुन ले कोई। तो देखा जाके वहाँ ताला लगा था, रूम में ताला तोड़ा गया, देखा तो अंदर harihar kaka बंधे पड़े थे, मुंह में कपड़ा ठूसा हुआ था। निकाला गया, उनको मुक्त कराया गया। तो उन्होंने पुलिस को बताया कि इन्होंने कुछ सादे कागज़ों पे मुझसे साइन ले लिया है, मतलब मेरे अंगूठे के निशान ले लिए हैं। तो पुलिस ने ये चीज़ रिपोर्ट दर्ज कर ली और जो है काका को उनके भाई घर लेकर चले गए। अब उनका बहुत ध्यान रखा जाने लगा। अब काका एक बार अपहृत हो गए थे तो उनको जो है बड़ा ध्यान से रखा गया। दो तीन लोग रात में उन्हें घेर कर सोते। जब वे गांव में जाते तब भी हथियार से हथियारों से लैस दो तीन व्यक्ति उनके साथ जाते। उन पर फिर से दबाव डाला जाने लगा कि अपनी जमीन अपने भाइयों के नाम कर दें। अब भाई क्या है, ध्यान तो रख रहे थे, लेकिन अब भाई उनके ऊपर प्रेशर डाल रहे थे कि अब वो जो जमीन है अब मेरे नाम कर दीजिए। एक तरफ महंत उनकी जान के पीछे पड़ा था और दूसरे घर वाले वो उनके खुद के भाई पीछे पड़े थे कि भाई हम आपकी सेवा कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, आप अपनी जमीन हमारे नाम कर दीजिए। अब इनको घर से भी ये प्रेशर पड़ने लगा था। जब एक दिन उनकी सहन शक्ति ने जवाब दे दिया तब उन्होंने भी भयानक रूप धारण कर लिया। किन्होंने? उनके भाइयों ने। जब उनके भाई भाई इतना समझाते गए, प्यार से हर एक चीज से समझाते गए, नहीं माना। अब उनकी सहन शक्ति समझाने की भी भाइयों की हो गई। अब उन्होंने भी अपना रौद्र रूप धारण किया। किस तरीके से? उन्होंने काका को धमकाते हुए कहा कि सीधे तरीके से तुम हमारे नाम जमीन कर दो, नहीं तो मारकर यहीं घर में ही गाड़ देंगे और गांव वालों को पता भी नहीं चलेगा। harihar kaka ने जब साफ इंकार कर दिया तो उनके भाइयों ने उन्हें मारना शुरू कर दिया। harihar kaka अपनी रक्षा के लिए चिल्लाने लगे। भाइयों ने उनके मुंह में कपड़ा ठूस दिया। अब क्या हुआ, भाइयों ने भी उन्हें समझाया, धमकी दी कि हम तुम्हें मार देंगे। जब वो चिल्लाने लगे, खूब मारा पीटा सब कुछ किया, उनके मुंह में कपड़ा ठूस दिया कि ताकि चिल्लाने की आवाज घर के बाहर ना जा सके। उनके चिल्लाने की आवाज सुनकर गांव वाले इकट्ठा होने लगे। अब जैसे तैसे भी जो थोड़ी बहुत आवाज थी उससे गांव वालों ने सुन लिया और गांव वाले वहां आकर इकट्ठा हो गए। महंत तक भी खबर पहुंच गई। वह पुलिस लेकर वहां आ पहुंचा। अब भाई महंत कैसे छोड़ देता, जब महंत ने काम किया तो, तो भाई पुलिस लेकर पहुंचे थे। अब भाई जब कर रहे थे तो महंत जी पुलिस लेकर घर पहुंच गए थे। पुलिस ने काका को बंधन मुक्त करवाकर उनका बयान लिया। काका ने बताया कि मेरे भाइयों ने जबरदस्ती इन कागजों पर मेरे अंगूठे के निशान लिए हैं। उनकी दशा देखकर मालूम हो रहा था कि उनकी पिटाई हुई है।
अब पुलिस जो महंत जी के द्वारा वहां पहुंची थी, उसने जो है harihar kaka को मुक्त कराया, उनको आज़ाद कराया। कराने के बाद उनसे भाई पूछा कि क्या हुआ, तो उन्होंने बताया कि भाई ऐसा ऐसा हुआ, मेरे भाइयों ने मेरी पिटाई करी है और साथ ही कुछ कागज़ों पर मेरे अंगूठे के निशान भी लिए हैं। ये सारे बयान harihar kaka ने पुलिस को दी और पुलिस तो देख ही रही थी harihar kaka को, देख के पता चल रहा था कि उनके साथ हाथापाई या उनकी पिटाई की गई है। अब harihar kaka ने पुलिस से सुरक्षा मान ली। अब harihar kaka ने देख लिया कि भाई ठाकुर बाड़ी से भी हमें कोई मतलब नहीं, हमारे भाइयों से भी मतलब नहीं। अब उन्होंने सोच लिया कि अब जो करना है वो मैं करूंगा, किसी से कोई मतलब नहीं। अब उन्होंने पुलिस से प्रोटेक्शन मांगा कि अब मुझे प्रोटेक्शन आप दीजिए। अब वे घर से अलग रह रहे हैं, उन्होंने अपनी सेवा के लिए एक नौकर रख लिया है, दो चार पुलिसकर्मी उन्हें सुरक्षा दे रहे हैं और उनके पैसों पर मौज कर रहे हैं। अब देखिए, अपनों ने साथ नहीं दिया, बड़ों ने साथ नहीं दिया, तो मजा कौन करेगा, तीसरा ही करेगा। अब उन्होंने एक नौकर रखा है, तीन चार पुलिस वाले हैं, आराम से खा रहे हैं, ऐश कर रहे हैं harihar kaka के पैसों पर। अब यही चीज अगर भाइयों ने करी होती तो शायद वो ऐश कर रहे होते, लेकिन उनके समझ में ये चीज़ नहीं थी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने harihar kaka को इतना ज़्यादा परेशान कर दिया कि उन्होंने उनका घर भी छोड़ दिया। अब कोई पराया व्यक्ति ही harihar kaka के पैसों पर मौज कर रहा था। एक नेताजी ने उनके समक्ष प्रस्ताव रखा कि वे जमीन पर उच्च विद्यालय खोल दें, पर काका ने इनकार कर दिया। अब सभी भाई इतनी जमीन देखकर किसी को भी लालच आएगा तो वो नेताजी भी चले आए कि भाई आप एक विद्यालय खोल दीजिए अपनी जमीन पे। harihar kaka समझ चुके थे कि मेरी जमीन ही मेरे लिए सबसे बड़ा हथियार है। उन्होंने वो भी मना कर दिया कि मैं उस पर किसी भी तरह का कोई विद्यालय नहीं खोलूंगा। गांव में अफवाहों का बाजार गर्म हो रहा है। लोग सोचते हैं कि काका की मृत्यु के बाद महंत साधुओं एवं संतों को बुलाकर जमीन पर कब्जा कर लेगा। अब काका गूंगेपन का शिकार हो गए हैं, वे रिक्त आंखों से आकाश की ओर ताकते रहते हैं। तो अब क्या है, जिस व्यक्ति को अपनों से ही इतनी ज्यादा मार मिल चुकी हो, सब कुछ हो, कोई उनका साथ ना दे, तो जाहिर सी बात है उस वो व्यक्ति अंदर तक टूट जाता है। तो महंत काका के साथ भी ऐसा हुआ, वो अंदर तक टूट चुके हैं, उन्होंने किसी पे विश्वास नहीं है। जो पहले बहुत जो बोलते बोलते थे अब बिल्कुल चुप हो चुके हैं, लेटे हुए आसमान की तरफ देखते रहते हैं, ना किसी से बात करते हैं ना कुछ करते हैं। लोग सोचते हैं कि इनके मरने के बाद इनकी ज़मीन का क्या होगा, महंत हथिया लेगा कि भाई ले लेंगे क्या। अभी तक सब अपने अपने तरीके से सब बातें करते हैं, क्या होगा उनके मार मरने के बाद उनकी ज़मीन का, किसी को कुछ भी पता नहीं है। तो इस तरीके से इस पार्ट की जो समरी थी वो हमने यहाँ पर फिनिश करी। अब इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स हमारे पास है जिन्हें हम देखते हैं।
पहला क्वेश्चन है, harihar kaka की किस स्थिति ने लेखक को चिंतित कर दिया था? यानी ऐसे लेखक ने ऐसा क्या देखा था harihar kaka में जिसको देखकर वो परेशान हो गए थे? harihar kaka को वो बचपन से जानते थे, हंसना खेलना कूदना सब कुछ करते थे, लेकिन अब जब वो देख रहे थे तो एकदम चुपचाप हो गए थे, आकाश की तरफ ताकते रहते थे, किसी से कोई बात नहीं करते। तो ये स्थिति लेखक के लिए बहुत ही चिंतनीय थी। तो क्या दिया, जब इस बार जब लेखक harihar kaka से मिलने गया तो उनकी तबीयत के बारे में पूछा तो उन्होंने सिर उठाकर एक बार लेखक की ओर देखा और सिर झुका लिया। इसके बाद उन्होंने दोबारा सिर नहीं उठाया। उनकी यंत्रणा और मनोदशा के बारे में आंखों ने बहुत कुछ कह दिया, पर काका कुछ बोल ना सके। उनकी इसी दशा से लेखक को को, को चिंतित कर दिया था। तो ये था क्योंकि अब वो उतना परेशान हो चुके थे, किसी से बात करना वगैरह उनको पसंद नहीं आता था, देखा चुप होकर चुपचाप रह जाते थे। प्रश्न संख्या दो है, लेखक ने कैसे जाना कि harihar kaka उसे बचपन में बहुत प्यार करते थे? लेखक को कैसे पता चला था कि harihar kaka बचपन में उसे बहुत ज्यादा प्यार करते थे? लेखक को उसकी माँ ने बताया करती थी कि harihar kaka बचपन में उसे बहुत प्यार करते थे। वे उसे कंधे पर बिठाकर घुमाया करते थे। एक पिता अपने बेटे को जितना प्यार करता है, harihar kaka उससे ज्यादा प्यार लेखक को करते थे। वे जितना खुलकर लेखक से बातें करते थे उतना किसी अन्य से नहीं। harihar kaka ने ऐसी दोस्ती किसी अन्य के साथ नहीं की। इस तरह उनका उनसे जाना कि काका उसे बचपन में बहुत क्या प्यार करते थे। तो लेखक को भाई बचपन की बातें कहाँ बड़े होके हम लोग को इतनी याद रहती है, तो कैसे पता चला? तो लेखक को लेखक की माँ ने बताया था कि एक पिता अपने बेटे को जितना प्यार करता है, harihar kaka उससे कहीं ज्यादा तुमको प्यार किया करते थे। ये सब चीजें उन्होंने बताई थी, जानी थी, समझी थी, तो सभी कुछ अपनी माँ के जरिए ही जानी थी। प्रश्न संख्या तीन है, लेखक के गांव का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो याद है कि स्टार्टिंग में हम लोगों ने गांव का एक संक्षिप्त परिचय पढ़ा था, वही परिचय आपको यहाँ पे देना है। लेखक लेखक का गांव आरा कस्बे से 40 किलोमीटर दूर है, जिसकी आबादी ढाई तीन हजार से अधिक नहीं हो, अधिक ही होगी। इस गांव में तीन प्रमुख स्थान हैं। गांव के पश्चिम के पश्चिम किनारे पर बड़ा तालाब, गांव के मध्य स्थित बरगद का पुराना वृक्ष और गांव के पूर्व में स्थित ठाकुर जी का विशाल मंदिर। इसे गांव को लो, गांव के लोग ठाकुरबारी कहते हैं। आगे चलकर यही ठाकुरबारी गांव की पहचान बन गई। तो ये बताया था कहाँ से कितनी भाई कस्बाई एरिया है आरा, उससे 40 किलोमीटर दूरी पर था। गांव में जो तीन प्रसिद्ध चीजें हैं, तालाब, बरगद का पेड़, ठाकुरबाड़ी, ये सब चीजों के बारे में आप बताएंगे। प्रश्न संख्या चार है, ठाकुरबारी की प्रबंध समिति और इसके कार्यों का वर्णन कीजिए। ठाकुरबारी की प्रबंध समिति क्या थी? जमीन थी ना, तो वहां पर वो जो सारे कार्य होते थे उस पर आपको बताना है क्या क्या कार्य प्रबंध समिति किया करती थी। ठाकुरबारी के नाम पर अच्छी खासी जमीन और अत्यंत विशाल मंदिर है। यहाँ धार्मिक लोगों की एक समिति है जो ठाकुरबारी की देखरेख करती है और इसके संचालन हेतु प्रत्येक तीन साल पर एक पुजारी की नियुक्ति करती है।
ठाकुरबारी का प्रमुख कार्य है गांव के लोगों में ठाकुरबारी के प्रति भक्ति भावना उत्पन्न करते हुए धर्म विमुख लोगों को रास्ते पे लाना, यानी कि लोगों के अंदर भक्ति भावना को बनाए रखना और जो लोग धर्म से विमुख हो गए हैं, जो धर्म में, भगवान में, ईश्वर में नहीं मानते हैं, उन्हें इन सब चीज़ों का ज्ञान कराना और धर्म की तरफ, धर्म के रास्ते पर लेकर आना। तो ये होता था ठाकुरबारी का काम। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने इस पार्ट का पूरा कंप्लीट एक्सप्लेनेशन आपके सामने किया और साथ ही साथ कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी बताए। I hope ये चैप्टर आपका, ये जो क्विक रिवीजन है, आपके एग्जाम्स में बहुत आपकी हेल्प करेगा। इस चैप्टर का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन और एनसीईआरटी सॉल्यूशंस हम पहले करा चुके हैं, तो उन्हें ज़रूर देखिएगा। अब यही बात, ये One Shot, One Shot सिर्फ हिंदी में ही नहीं, आपको बाकी सब्जेक्ट्स में भी अवेलेबल है। तो ये आपको मिलेगा कहाँ? ये आपको मिलेगा हमारे चैनल magnetsbrain डॉट कॉम पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या है, one shot revision. One shot revision पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है जितने भी क्लासेस में One Shot Revision अवेलेबल हैं वो आपके सामने आएंगे, नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ। तो आप हैं class 10th में। टेंथ में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे वॉच नाउ पे। यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल हो जाएगी। आप देखेंगे कि यहाँ सभी सब्जेक्ट अवेलेबल हैं। आप हिंदी पे क्लिक करेंगे, हिंदी में जितनी बुक्स हैं वो आपके सामने आएंगी। तो जो भी बुक्स में आप देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, उसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखिए, अपने एग्ज़ाम का रिवीजन बहुत ही अच्छे से करिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि यही चीज़ जो होती है वो हमें बताती है कि आप सब हमें कितना प्यार करते हैं। तो इसको करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.